अगर आपका प्रकृति के बीच परिवार के साथ या दोस्तों के साथ मौज मस्ती करने का मन हो तो दक्षिण भारत के kanyakumari जिले में मौजूद Thirparappu जलप्रपात यानी कि thirparappu water falls आपके लिए एक बेहतरीन जगह साबित हो सकती है। तो चलिए बिना देरी किए वीडियो की शुरुआत करते हैं। Hello everyone, tourist favourite channel में आप सबका बहुत बहुत स्वागत है। तमिलनाडु और केरल की सीमा के एकदम करीब कुलशेखर नाम के गांव से लगा यह झरना पर्यटकों के बीच बेहद मशहूर है। यहाँ आकर न केवल झरने में नहाने का मजा ले सकते हैं, बल्कि इस पूरे परिसर में बने तालाब, पार्क और उद्यानों की खूबसूरती के बीच आप दिन भर पिकनिक भी मना सकते हैं। स्थानीय भाषा में कुमारी कुजालम नाम से मशहूर और कोडियार नदी से निकलने वाले इस झरने का प्रवाह व विस्तार दूर से ही आकर्षित करने लगता है। जब आप कुछ आगे बढ़ते हैं तो करीब पचास फीट की ऊंचाई से गिरने वाले इस झरने की फुहारें दूर से ही आप महसूस कर सकते हैं। झरने की चौड़ाई करीब तीन सौ फीट है। इस नज़ारे को देखकर आप रोमांच से भर जाएंगे। हवा के रुख के हिसाब से यह प्रवाह कई बार इतना तेज हो जाता है कि पानी के पास खड़े रहना भी मुश्किल हो जाता है। अच्छी बात यह है कि इस जलप्रपात को एक पिकनिक स्पॉट के रूप में विकसित करने के लिए भरपूर इंतजाम किए गए हैं। यहाँ और भी तरीके से सजाए गए हरे भरे उद्यान बनाए गए हैं और बच्चों के खेलने के लिए झूले आदि से युक्त पार्क भी है। अब इस परिसर में एक स्विमिंग पूल का निर्माण भी किया गया है, जहां आप बच्चों के साथ स्विमिंग का आनंद भी ले सकते हैं। झरने के प्रवेश बिंदु के करीब एक शिव मंदिर भी बना हुआ है। इस मंदिर की स्थानीय लोगों में बड़ी मान्यता है और इनके दर्शन के लिए दूर दूर से लोग यहाँ आते हैं। बताया जाता है कि यह मंदिर करीब दो हज़ार साल पुराना है, जिसे चोल वंश के शासक राजराजा चोल ने बनवाया था। दक्षिण के बारह शिवालयों में से इसे तीसरे स्थान पर माना जाता है, इसलिए इसका महत्व और भी बढ़ जाता है। मंदिर में नौवीं शताब्दी के शिलालेख भी आपको देखने को मिल जाएंगे। Thirparappu falls के इलाके में बोटिंग अपने में ही एक खास अनुभव है। आप चाहे तो यहाँ किराए पर पैडल बोट ले सकते हैं और सुंदर दृश्यों के बीच नौकायान का आनंद ले सकते हैं। आमतौर पर यह धारा बेहद शांत रहती है, इसलिए यहाँ बोटिंग बहुत ही सुरक्षित है। हालांकि बरसात ज़्यादा होने पर इसकी उग्रता भी देखने लायक होती है।
वैसे देखने के लिए काफ़ी कुछ है यहाँ, लेकिन आप kanyakumari के साइट सीन देखना बिल्कुल मिस मत करना। kanyakumari में आपको किराए से गाड़ी आसानी से मिल जाएगी। वह आपको एक दिन में खास पाँच पॉइंट दिखा देंगे, जिसमें मौजूद है अक्कुलम झील, kovalam beach, Thirparappu waterfall, Mathur aqueduct और golden temple. इन सभी की लिंक डिस्क्रिप्शन में दी हुई है, तो आप यह वीडियो ज़रूर देखें। यह सभी पॉइंट देखने के लिए आपको होटल से सुबह सात बजे ही निकलना होगा, तो शाम तक आप अच्छे से सभी पॉइंट एंजॉय कर पाएंगे। और एक ज़रूरी टिप, आप वहाँ दो से तीन गाड़ियों को वेरीफाई करके ही गाड़ी बुक कीजिएगा। और अगर kanyakumari का फुल इन्फॉर्मेशन वाला वीडियो आपने अभी तक नहीं देखा है तो ऊपर आई बटन पर जाकर देख सकते हैं।
अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो लाइक करें, अपनों के साथ शेयर करें और हाँ, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, क्योंकि यहाँ आपको ऐसे ही टूर के फुल इन्फॉर्मेशन वाले वीडियो और टिप मिलती रहे। तो मिलते हैं फ्रेंड्स एक और नई जानकारी के साथ अगले वीडियो में। खुश रहें, स्वस्थ रहें, अपना और अपनों का ख्याल रखें।